चलें, शुरू करते हैं, पंचमह पाठह कुटमबानुरक्ति ही पाचवा पाठह ये कक्छा दस्वी की शंश्कृत का है, ध्यान से दिखें उपर से ही स्टार्ट करते हैं पने और ये परिशिष्ट भी पूरा कंप्लीट पढ़ेंगे इसके बाद पाठह स्टार्ट करेंगे पंचमह पाठह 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 पाँच कुटमबानुरक्ति कुटमबानुरक्ति मतलब कुटमब से अनुरक्ति कुटमब मतलब होता है परिवार और अनुरक्ति मतलब होता है प्रेम तो कुटुम्बान उरक्ती परिवारशे प्रैम नाटक को पूरा देखेंगे संस्कृत नाटक कारेशु प्रमुखैन महाकभी भासेन नाटकांतम कवित्वम इती उक्ति उक्तिम चरितार्थम करत्वा त्रियोदश नाटकानी विरचितानी देखें क्या कहा संस्कृत नाटक कारेशु प्रमुखैन, प्रमुखरूपशे महाकभी भासेन नाटकांतम कवित्वम एक ये उक्ति है इनके लिए नाटकांतम कवित्वम इती इस प्रकार की उक्तिम उक्ति को चरितार्थ कर दिया है करत्वा मतलब करके त्रियोदस नाटकानी त्रियोदस मतलब होता है तेरह नाटकानी तो त्रियोदस नाटकों को वरचितानी रचा या फर इनके द्वारा रचे गए तो इन्होंने क्या किया संस्क्रत नाटकारों में प्रमख नाटकार जो महा कभी भास है इन्होंने अपनी जो ये उक्ती है इनके लिए ये उक्ती दी थी कहा जाता है इनके लिए नाटकांतम कवित्तम नाम से तो ये इन्होंने चरितार्थ कर दी है और इन्होंने तेरह नाटकों की रचना की तानीचा दूतवाक्यम करणवहारम दूत घटोत कचह मध्यम यायोगह पंचरात्रम रूभंगम अविशेक नाटक वालचरितम अभिमारकम प्रतिमानाटकम प्रतिग्या योगंधरायन शप्नबासावदत्तम चारुदत्त स्चेती चारुदत और चारुदत्त आप लोग नाटकों का अध्यन करें बहुत बढ़िया नाटक है दूतवाक के बहुत अच्छा नाटक है करणवहार भी है जो की करणक की कथा का वर्णन है इसमें दूतवाक के में दूत बनाकर भीजा जाता है दूत घटोत कचम में घटोत कचको दूत बनाकर भीजा जाता ह मध्यम ब्यायोग जो आपके अभी पाठ चलेगा यह मध्यम ब्यायोग से लिया गया है पंचरात्रम भी है इसमें पंचरात्रम बहुत बढ़ी है कथा है उरुभंग एक एकांग की है जिसमें उरुभंग की चर्चा है भीम और दुर्योधन का उद्धोता है अभिशेक गंधरायन भी एक बड़िया नाटक है और सुपनबासवदत्तम जो है एक दूसरे के उत्रार्ध और पूरवार्ध है और एक चारुदत्त जो है मरच्छ कटिकम नाटक जो है प्रकरण है उश्का उपजीव यह है चलने देखते है अंसो अयम भास प्रणीतात मध्यम इति ग्रंथान ग्रहीता अंसो अयम अंसह अयम होगा इसका तो अंसह मतलब अंस अयम मतलब यह यह अंस जो है यहां जो नीचे पाठ दिया गया है यह भास प्रणीत भास द्वारा रचित मध्यम व्यायोग नाम के इति ग्रंथान इस प्रकार के ग्रंथशे ग्रंथात ग् से इस में इस अंस में प्रस्तुत प्रस्तुत किया गया है यत की यदा जब घटोत कचेन घटोत कचने बधार्थ बधार्थम बधार्थ के लिए अर्थम सब्द आपको जहां भी मिले तो आपको के लिए उसका अर्थ निकालना है अर्थम जहां भी मिले उसका अर्थ क्या न अर्थम इस पकार से अर्थम सब्द जहां भी हो एक ब्राम्हण परिवारह एक ब्राम्हण परिवार समाशादिताह समाशादिताह मतलब ग्रहण किया तदा परिवारस्य यह फर प्राप्त किया भी कह सकते हैं एक ब्राम्हण परिवार को बध के लिए प्राप्त किया तदा परिवारश्य शर्वेश दस्याह स्वा परिवारकान अन्यान स्दस्यान मोक्तुम स्वा प्राणोत शर्गम कर्तुम्चा कथम उद्यताह भवंती देखे क्या कहा तो जो जिस परिवार में से एक व्यक्ति को मारना था घटूत कच के लिए तो सर्वेश दस्याह सफीश दस्य तदा परिवार से उस परिवार के सभीशे दश्य स्वा परिवार कान अपने परिवार जनों के लिए अन्यान सदस्यान तो अपने परिवार के अन्य सदस्यों के लिए मोक तुम छोडने के लिए स्वा प्राणो तो शर्गम कर तुम अपने प्राण देने के लिए कथम अध्यताह भवन्ती किस प्रकार अध्यत हो गए मतलब जो गटोत कच था वो एक ब्राम्हन परिवार के किशी एक शदश्य को पकड़ लेता है तो और पकड़ना क्या कहता है कि मैं आपके परिवार से एक किशी शदश्य को खाऊंगा जो मेरी माता ने आदेश दिया है उसका पौलन करूंगा तो सभी लोग एक दूसरे को छड़ाने की चर्चा करते हैं कि नहीं इसे नहीं खाऊ मुझे खालो या फिर मुझे ले जाओ इसे मत ले जाओ तो इस प्रकार से उन्होंने जो कहा उसका वर्णन यहाँ पर है परियां परती अपने परिवार के लिए यह पाठ जो है अपने परिवार के लिए समरपन का भाओ परिकट करता है इस पकार से कहा चलें अब श्टार्ट करते हैं थोड़ा सा कड़े सब्द हैं यहाँ पर लेकर अपन सब्दार्थ सहित अर्थ को देखेंगे और बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ने का प्यास करेंगे हंत ब्रध बोलता है ब्रध जो की अलग अलग यहाँ पात रहें ब्रध है पर्थम पुत्र है घटोत कच्छ तीनों की अलग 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 बोलेंगे देखते हैं ब्रध मतलब बुढ़ा तो बुढ़ा ब्राम्मर कहता है क्या कहता है हंत निरासाह इसमहा हंत निरासाह इसमहा देखें क्या कह रहा है हंत हंत मतलब हाई कहते हैं ना हाई क्या हो गया हाई राम इस प्रकार से तो हंत निरासाह निरासाह मतलब निरास इसमह मतलब हैं तो क्या कहा हंत निरासाह इसमह हम निरास हैं भवतु पुत्रह व्यपाश्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् ब्यापाश्ट्रेन ब्यापाश्ट्रेन मतलब निवेदन करना ब्यापाश्ट्रेन मतलब होता है निवेदन करते हैं क्या निवेदन करते हैं एक और सब्द दिया है ताव देनम तावत एनम तब तक मैंने आपसे कहा भी था कि थोड़ा सा कठन रहेगा इस सब्द जैसे ये सब्द दिया हुआ है विपास रेश्चे तो इसमें अलग-अलग सब्दे दी देखेंगे तो बी प्लस अप और आ प्लस श्री जो है इन सब्दों से मिलकर ये बनेगा विपास रेश्चे तो क्या कहते हैं अच्छा पुत्र तब तक हम इससे ही निवेधन करते हैं तावदेनम तब तक विपास रेश्चे निवेधन करते हैं भवातू पुत्र हे पुत्र यहां जो ये दिया हुआ है शंबोधन तो संबोधन श्यापन को समझना है हे पुत्र हम अच्छा पुत्र य इस से ही निवेधन करते हैं चले क्या कहां पर्थम पुत्रह अलम-दम परिश्रमेद मतलब परिश्रम करें प्रिश्रम मतलब कम, अलम, अलम, अलम हो जाएगा, अलम, अलम, परिश्रमेड, मतलब, परिश्रम मत करो, परिश्रम करने की जरूरत नहीं है, ब्रद बोलता है, पुत्र, नरवेद, परत्यर्थनी, खलू प्राथना, ब्रद क्या बोलता है, नरवेद, परत्यर्थनी, खलू प्राथना, मतलब प्राथनी, मौक्ष की याचना, मौक्ष की इक्षा, खलू प्राथना, खलू मतलब होता है निश्चा ऐसे, प्राथना मतलब होता है प्राथना करना, थोड़ा सा पार्ट कठन है, अपन एक साथ इसका जब अर्थ देखें तो और अच्छे से समझ में आएगा, भी आपको ल पुत्र निर्वेद प्रत्यर्थनी खलू प्राथना पुत्र निर्वेद प्रत्यर्थनी खलू प्राथना मतलब अब मोक्ष के लिए प्राथना होगी ब्रद्ध कह रहा है अपने पुत्र से के पुत्र अब तो मोक्ष के लिए प्राथना होगी आगे क्या कहता है भावतू पश्चामस्तावत-भवत्व पस्यामस्तावत तक-तक हम देखते हैं क्या होता है ? तब अगे क्या होता है ? bho bho पर उस भो का मतलब होता है हे या अरे होता है भोकारत अस्तिय अस्माकम मोक्षह अस्ति मतलब है अस्माकम मतलब हमारे लिए मोक्षह मोक्षह क्या हमारे लिए मोक्षह है उश्य बोलता है अब है घटोतकच का कथन घटोतकच क्या बोलता है मोक्षोस्ती शमयता घटोत कच जो है बोल रहा है कि मोक्षोस्ती समयता मोक्षोस्ती मोक्ष है क्या बोल रहा है मोक्ष है फिर समयता समयता मतलब का अर्थ क्या हो जा कि मतलब सर्त है मोक्ष तो है लेकिन मोक्ष के लिए कैसा है समयता समय का अर्थ क्या होता था समय का अर्थ सर्थ होता था तो मोक्षोस्ती समय तह मतलब एक शर्थ पर ही मुक्ती होगी या फर मोक्षो होगा ब्रद्धा कहा समय यहा कौन सी सर्थ है घटोत कच जहा घटोत कच बोलता है अस्ती में तत्र भवती जननी अस्ती में, अस्ती मतलब है में मतलब मेरी, तत्र मतलब वहाँ जननी मतलब माता, भवती मतलब आदरनिया तो वहाँ पर मेरी आदरनिया माता है तया अह माग्यपता, तया उनके दोरां अहम मुझे आग्यपता मतलब आदेशित किया गया है या फिर उन्होंने मुझे आग्या दी है किसने इनकी माता ने क्या कहा है पुत्र ममो पवाश निसरगार्थ मस्मिन वन परदेशे कस्चिन मनुस्या प्रती ग्रहिया नेतव्याईती क्या कहा पुत्र हे पुत्र ममो पवाश मेरा उपवाश है क्या कहा कि मेरे उपवाश में निसरगार्थ निसरगार्थ मतलब होता है भोजन के लिए निसरगार्थ भोजन होता है तो भोजन के लिए अस्मिन निकलेगा यहां से अस्मिन वन प्रदेशे इस बन प्रदेश में कश्चन मानुशा को यदी मनुश्य हो तो प्रती ग्रहया नेतब्य प्रती ग्रहया मतलब उसे देख करके या फिर खोज करके नेतब्या मतलब ले आओ मेरा व्रत है उपवाश है मेरा उस उपवाश के लिए इस बन में यदि कोई मनुष्य मिल जाए तो इस मनुष्य को खोज करके और मेरे पास ले आओ ततो मया शादितो भवान ततो मया शादितो भवान तो यह घटोत का चुन सब बोलता है कि इसलिए ततो आप लोग मेरे द्वारा, मया मेरे द्वारा आशादितो भवान मेरे द्वारा आप लोगों को पकड़ा गया है मेरी मा की आग्या का पालन करने के लिए आपको पकड़ा गया है ये कहा यहाँ पर अब दिखते हैं इस लोग अब ये इस लोग जो है घटोत कशी बोल रहा है पत्निया चारित्रशालिन्या दूईपुत्रो मोक्षमिक्षती वला वलम परिग्याय उत्रमेकम विसरजायत क्या कह रहा है जहां से पत्निया चारित्र सालिन्या जो पत्निया वो चारित्रवाली है सालिन चारित्रवाली है अच्छे चारित्रवाली है शालिन्या सालिन्या सालिन चारित्रह मतलब चारित्रवाल दूई पुत्रो मोक्ष मिच्छती सालीन चरतरवाली पत्री और दूई पुत्रो मतलब दूपुत्रो मोक्ष मिच्छती मिच्छसी दूपुत्र मुक्टी को चाहते हों तो वला वलम परिग्याय बला वलम बला वलम मतलब बल और अबल मतलब स्रेश्ट और हीन या फर बलबान और नर्वल परिग्याय परिग्याय मतलब जानकर पुत्र मेकम परिट्यज पुत्र मतलब पुत्र एकम मतलब एक परिग्याय पुत्र मेकम विसरजयत मतलब उसका बिस सालीन चरत्रवाली पत्नी है और दो पत्रों की यफर हाँ ये कहा है ध्यान से पूरा से देख लें जो ब्रद्ध है उस ब्रद्ध से बोल रहा है घटोतकच कि यदि आप अपनी सालीन चरत्रवाली पत्नी और दो पत्रों की मुक्ती चाहते हो दो पत्र है एक पत्रों की मुक आपको लगे कि ये हीन है इस हीन पुत्र में से मतलब किसी पुत्र को दे दो कि किसी गुण में कम हो कोई गुण उस पुत्र में कम हो तो उसे दे दो देखें यहां पर दिया हुआ है ये पुत्र लिए हुए है और ये माता पता हैं ये हाथ हमें लिए हुए इस प्रकार से अगला ब्रद्ध बोलता है हम भो राक्षशा पद किम ब्राम्वडं क्या कहा ब्रद्ध ने ब्रद्ध बोल रहा है कि हम भो राक्षश पद हे करूर राक्षश हे नीच राक्षश मैं क्या ब्राम्वड नहीं हूँ किम अहम ब्राम्हण, क्या मैं ब्राम्हण नहीं हूँ, हम हो राक्षश पद, राक्षशाप पसद, क्या मैं ब्राम्हण नहीं हूँ, ये बोल रहा है वो, चलिए ब्राम्हण बोलता है, ब्राम्हण शुर्टबान ब्रद्ध, ब्राम्हण सुर्टबान ब्रद्ध, शुर्टवान मतलब शुर्ट को जानने वाला सास्तरों को जानने वाला ब्रद्ध ब्रद्ध मैं ब्रद्ध सास्तरग्य ब्रद्ध सास्तरों को जानने वाला ब्रद्ध पुत्रम सील गुडानवितम अपने जो पुत्र है मेरा पुत्र है वो कैसा है सील गुडानवितम सील ग ब्रद्ध सास्तरग ब्रामण हूँ और जो अपने सीलवान जो गुणवान पुत्र है उस सीलवान गुणवान पुत्र को कैसा पुरुशाद अश्य पुरुशाद अश्य इस प्रकार के अपने पुत्र को और पुरुशाद अश्य मतलब पुरुश को खाने वाले पुरुश किस परकार नर्वरति मापनुयात मैं किस परकार से नर्वरति को प्राप्त होंगा या फर कैसे सांती को प्राप्त करूंगा मैं कैशा हूँ ब्रामण हूँ शुटवान हूँ और ब्रद्ध हूँ और मेरे जो पुत्र है वो शीलवान है और गुणों से सहत है और मैं तुम ज अब घट उतकच कहता है, क्या बोलता है यद्यर्थितो द्वजष्ष्ठ पुत्र मेकम नमुंचसी सकूटुमभ छणे निव विनाश मुपयास्ष। इस पकार से आपको यह याद भी करना है किया कहा यद यस यद जर्थीतो यद और अर्थीतो अर्थीतो मतलब मैंने मांगा है द्वजिसृष्टो यदै ब्रामन जी जो मैंने मांगा है यदि आप उसे नहीं छोड़ रहे हैं तो क्या होगा साकुटूμबा छड़े नईव साकुटूमबा कुटूमब के साथ छड़े नईव एक छड़े में ही विनाश मुपयाश्यती विनास को प्राप्त हो जाओगे यदि जो मैंने कहा है कि एक पुत्र आप अपने पुत्रों में से दे दें यदि आप नहीं देते हैं तो आप बिनास को प्राप्त हो जाएंगे एक सा कुटमबह अपने कुटमब के साथ अब देखें ब्रद्ध ब्रामhn जो है वो बोलता है एश एव में निश्चयाः एश एव में निश्चयाः इस प्रकार का मेरा क्या है? निश्चे है ये बोल रहा है एश एव मेरा निश्चे है यही मेरा निश्चे है क्या कहता है अब देखें अब यहां भी श्टौक के माधियम सही कह रहा है क्रत करत्यम शरीरं में परिम्रा में नजर जरम राक छशाग नव शुता पेख्षी होश्या में विधिशन्सक्रतम क्या कहता है ब्रद ब्रामन क्रत करत्यम शरीरं में में शरीरं क्रत करत्यम जो मेरा सरीर है ये क्रत करत्य हो गया है कैसा हो गया है अब कारे करकर के ठक चुका है या फर मैंने पूरे कारे कर ली है करत करत्यम मेरे दुआरा सारे करत्य हो गए है सरीरम मतलब मेरे शरीर से में मतलब मेरे परिडामें इस परिडाम से जर जरम मतलब जर जर हो गया है बहुत जादा ठक चुका है मेरा सरीर कैसा है जो ब्रद्ध है वो कह रहा है करत करत्यम में शरीरम मेरा सरीर करत करत्य हो गया है मैंने सब कुछ देख लिया है परिणामे न जर जरम इस परिणाम से जर जर हो गया है बुढ़ा हो गया हूँ राक्छसागनव राक्छस की अगनी में या फिर उसकी पेट रूपी अगनी में सुतापेक्षी सुतापेक्षी मतलब सुत मतलब होता है पुत्र और अपेक्षी मतलब उसकी अपेक्षा तो पुत्र की अपेक्षा होस्यामी होश्यामी मतलब आहुत कर दूँगा या फिर उसमें खुद दह जाओंगा बिधी संस्कृतम बिधी मतलब होता है अनुष्ठान और संस्कृतम मतलब पवित्र तो यहां जो ब्रद्ध ब्रामणा है वो कह रहा है कि मैं अपनी पुत्र की अपेक्छा मैं ही खुद उस राक्छस की जो पेट की अगनी है उसको मेरा सरीर ही शांत कर देगा क्योंकि जो मेरा सरीर है यह कृतकरत्य हो गया है जर जर हो गया है और बिधी संसकारों शे पवित्र मेरा जो शरीर है मैं अपने इस सरीर से ही क्या कर दूँगा उसके पेट की अगनी को संत कर दूँगा ब्राम्हनी बोलती है देखें क्या बोलती है ब्राम्हनी आर्य मा मैवम मा मैवम मा मतलब नहीं मैवम मतलब इस प्रकार से एबम मतलब यह का कहती है कि आर्य इस प्रकार से मत कहो पती मात्र धर्मनी पती बृतेती नाम पती मात्र धर्मनी यहाँ पर अलग अलग शब्द है पती मात्र मतलब मात्र धर्मनी मतलब धर्मका पती ब्रते इती तो पती ब्रत इती मतलब इस प्रकार से नाम मतलब नाम है तो क्या नाम है पती ही पती ब्रत धर्म का नाम है या फिर इस प्रकार से भी कह शक्ते हैं कि पती ब्रता इस तरी के लिए तो पती ही उसका धर्म है आगे क्षण करने की इच्छा करती हूँ क्या कहती है ब्रामणी की मैं भी अपने इस शरीर से मैं अपने इस सरीर से ग्रहीत फलेन उस फल को ग्रहन करने के लिए जो जिसके लिए वो ले जाना चाहता है एक पुत्र को या फिर अपने परिवार में से किसी एक को तो उसके लिए क्या करना चाहता हूँ मैं उसके लिए जाना चाहती हूँ या फिर मैं रक्षा करना चाहती हूँ यह कहती है ब्रामणी घटोत कच बोल पड़ता है भवाती ना खलू इस्त्रियनो भी मत तत्र भवत्या मतलब भवती भवती मतलब आप ना खलू इस्त्रियो ना खलू इस्त्रियनो खलू मतलब निश्चय से ना मतलब नहीं आप इस्त्रियन इसके लिए अभीमत नहीं है ब्रद्ध बोल पड़ता है अनुगमिश्यामी भबनता अनुगमिश्यामी मैं आपका अनुसरण करूँगा मतलब मैं आपका अनुसरण करूँगा ब्रद्ध आगे जाके खड़ा हो जाता है तुरंत और कहता है कि मैं आपका अनुसरण करूँगा तो घटोतकच बोल पड़ क्या बोलता है अरे आ मतलब अरे ब्रद्ध मतलब बुढ़े त्वा बुढ़े त्वा मपशर सह मपशर तुम दूर हट जाओ तुम अपशर सह अपशर सह निकलेगा यहां से अपशर सह मतलब होगा दूर हट जाओ तुम क्या करो दूर हट जाओ अब देखें प्रथम पुत् भो तात अरे पिता अरे पिता जी क्या बोल पड़ता है पहला अरे तात ब्रभी मी खलू तावत किंचित मैं थोड़ा सा कुछ कहना चाहता हूं तावत मतलब तब तक ब्रभी मी मतलब बोलना चाहता हूं खलू मतलब निश्चे से तावत किंचित तब तक थोड़ा मैं बोलन चाहता हूँ ब्रध बोलता है क्या बोलता है ब्रूही ब्रूही शीग्रम बोलो बोलो जल्दी बोलो कहो क्या कहना है ये कहता है अब देखें प्रथम पुत्र प्रथम पुत्र बोल पड़ता है क्या बोलता है श्लोक के माध्यम से ये कौन बोलता है पुत्र श्लोक बोलता है और शाथ में जो दूसरा पुत्र है वो भी एक श्लोक बोलता है दूसरा पुत्र भी बोल पड़ता है चलें पहले पुत्र का देखते हैं मम प्राणईर गुरू प्रच्छान निच्छामी परिरक्षितम जो पहला पुत्र है वो बोल पड़ता है की मम प्राणई है मेरे प्राण गुरू प्राणई है गुरू के प्राण़ों की इच्छा मी इच्छा करते हैं परी रक्षी तुम रक्षा करने की मतलब मेरे प्राण़ गुरू के प्राण़ों की रक्षा करने की इच्छा करते हैं रक्षन आर्थम रक्षण के लिए कुला श्यास्य इसकुल की मोक्तु मरहशी मोक्तु मरहशी मतलब मोक्षी चाहता हूँ माम भवान माम मतलब मैं भवान मतलब आपके दोरा तो क्या कहता है कि गुरू के प्राणों की रक्षण करने के लिए मैं अपने प्राणों को समर्प्रत कर सकता हूँ या फर गुरू के प्राणों की रक्षा करने की मैं एक्षा करता हूँ इसलिए क्या कीजिए आप मुझे जाने दीजिए या फर जो की भावान, माम, मोक्तुमरहशी आप लोग मुझे मोक्ष जाने दीजिए या फिर इस प्रकार से भी कह सकते हैं कि आप लोग मुझे छोड़ दीजिए मैं गुरू के प्राणों की रक्षा करने के लिए जा रहा हूँ और इस कुल की रक्षा करने के लिए जा रहा हूँ इस प्रकार से अब दुतिय पुत्र बोल पड़ता है क्या कहता है इस प्रकार से नत कहो आर ये अरे मतलब आर्य इस प्रकार से मत कहो जेश्ठह स्रेश्ठह कुले लोके पित्तिडाम च सुशंप्रियह ततोह मेव याष्यामी गुरु ब्रत्ती मणुश्मरम मनुस्मरन क्या बोलता है जेश्ठा स्रिष्ठा कुले लोके कुले लोके पित्रिणाम चा सुसंप्रिया मतलब क्या बोलता है जेश्ठा स्रिष्ठा जेश्ठ जो है वो स्रिष्ठ होता है ये तो जेश्ठा स्रिष्ठा जेश्ठ पुत्र जो है कैसा है कुले लोके कुले संसार में, संसार में अच्छा होता है, श्रिष्ठ होता है, कुले लोके, तो जेश्ठ है, वो कुल में और लोक में स्रिष्ठ होता है, और पित्री राम चसुसंप्रिया, पित्री राम मतलब माता पिताओं के लिए, माता पिता के लिए, शुशंप्रिया मतलब बहुत जादा प्रिय होता है जिश्ट पुत्र लोक में और कुल में शुरिष्ट होता है और कैसा माता पता के लिए बहुत जादा प्रिय होता है ततो अहमेव यास्यामी क्या कह रहा है ततह अहमेव यास्यामी मतलब जाओंगा कहां जाओंगा तो इस राक्षस के पास गुरू बरत्ती मनुस्मरान मतलब अपने गुरूओं की बरत्ती को और अपने पूरवचों की बरत्ती को मतलब उनके आदर्स को इसमरान मतलब रिश् जेश्ट पुत्र जो होता है जेश्ट पुत्र कुल संसार में स्विष्ट होता है माता पता के लिए प्रिय होता है इसलिए ततो अहमेव याश्याम इसलिए मैं जाओंगा और अपने कुल और गुरु के आदर्शों को याद करता हुआ अब देखें जो तुर्तिय पुत्र था तीन पुत्र थे तो तुर्तिय पुत्र जो है बोल बोल पड़ता है आरे मामाईबं इस प्रकार मत कहो आरे इस प्रकार से मत कहो क्या कह रहा है जो की तुर्तिय पुत्र है बोब कह पड़ता है जेश्ठो भ्राता पित्री समाँ जेश्ठो भ्राता जेश्ठो मतलब होता है बड़ा पुत्र तो बड़ा भाई यहां तीसरा पुत्र बोल रहा है तो जेश्ठो मतलब जेश्ठो भ्राता मतलब होता है भाई पित्री समाँ पत्तिरिस्वह मतलब पitा के समान कथितह मतलब कहा गया है ब्रमभादी भी जो कहे लाते हैं मतलब कि बहुत फृष्ठ ब्रमाग्यय मतलब महरशी ब्रमभादी हलाते है ततो अहम इसलिए मैं करतु मर करतुमश्मियर हो यहाँ पर कि अर्ह मतलब होता है योग्य और आहम मतलब मैं, गुरु राम मतलब गुरु राम मतलब गुरुगों के प्राण रक्षण मतलब प्राण रक्षण के लिए इसलिए मैं गुरुगों की प्राण रक्षण करने के लिए मैं यहां पर जाने के लिए योग्य हूँ, क्या कह रहा है पुनाहा एक बार इशे देख लेते हैं कम्प्रीट जो तीसरा पुत्त बोल रहा है उसका कथन है क्या बोलता है कि आर्य आप मा मैवम इस प्रकार से मत कहो ऐसा नहीं है क्या है बड़े भाई जो है वो पिता के समान होते हैं किसने कहा है ब्रम्ह वादियों ने कहा है इसलिए मैं गुरुजनों के और बड़े भाईयों के प्राणों की रक्षा करने के लिए योग्यों हूँ अर्हो मतलब योग्यों करतू मतलब करने के अर्हो मतलब योग्यों इसलिए मैं गुरुवां और बड़े भाईयों की प्राणों की रक्षा करने के लिए आगे जा रहा हूँ या फर उस राक्षस के पास जा रहा हूँ अब देखें जब इस प्रकार के सभी के बचन सुनता है घटोतकश तो क्या बुलता है अहो स्वजन वातसल्यम क्या बुलता है वा अरे स्वजन वातसल्यम श्वजन मतलब घर परिवार के शदश्य अपने जन अपने जनों का वातसल्यम मतलब वातसल्यम मतलब इनका प्रेम जो है प्रेम ब्योहार धन्य है इतीन इसक्रांता शर्वे इस प्रकार से सब चले जाते हैं सुचने वाली बात है देखें पूरे श्पाठ का एक बार अपन सारांस कर लेते हैं जिसे एक बार और अच्छे से समझ में आ जाएगा ब्रदबराम्रण है ब्रदबराम्रण के तीन पुत्रों में capture एक पुत्र को या फिर पूरा परिवार जो है इस परिवार मैं से किसी एक सदस को ले जाने के लिए गटोतकछ तयार होता тех2 बहला है तो सबसे पहले ब्रद बोलता है कि मेरे पत्रों को मत लए जाओ मेरी पत्नी अच्छी है मिरे पत्र अ पत्रहे हैं और इन्हें मत लए जाओ तो किशे ले जाओ मुझे बूढ़ बोढ़ा हो गया हो और में बीजा हो और मेरा सरी Dieu करने के लिए सबसे पहले मैं जाओंगा तो दूसरा पुत्र बोल पड़ता है नहीं जेष्ट जो पुत्र होते हैं वो स्रेष्ट होते हैं और कुल को आगे तक ले जाने वाले होते हैं माता पता के प्रिय होते हैं चलिए मैं नहीं जाने दूगा अब जो तीसरा पुत्र था वो बोल पड़ता है कि जेश्ट भाई तो पिताकी शमान होते हैं ये ब्रह्माद रिशियों ने कहा है ब्रह्मभादियों ने कहा है तो फिर मैं गुरूओं की रक्षा के लिए अपने स्कुल की रक्षा के लिए सबसे पहले मैं जाओंगा जब इस परकार के बचन घटोत कच सुनता है तो कहता है कि धन्य है इनका वात्सल्य और वहां से चला जाता है इस पकार से यहां तक जो अपना पार्ट था वो कंप्लीट हुआ अब देख लेते हैं यहां अभ्यास कारे भी देख लेते हैं एक बार पूरा वीडियो एक साथ रहने देते हैं इसमें अभ्यास क सब कुछ साथ में कर लेते हैं क्योंकि टाइम जादा वैसे नहीं हुगा है पूरा कंप्लीट करते हैं वीडियो चल देखते हैं घटोत कचह कया आज्यपतह घटोत कच को किसने आज्या दी थी घटोत कच को तो जनन्या जनन्या मतलब जननी नयाग यादी थी उसकी माता नयाग यादी थी अगला प्रशन किम अहम ब्रामणा किम अहम ब्रामणा कहा उक्तवान मतलब क्या मैं ब्रामणा नहीं हूँ इस परकार किसने कहा था किम अहम ब्रामणा मैं ब्रामणा नहीं हूँ किस परकार किसने कहा था ये कहा था बूढ़े ब्राम्भण ने, पुरुशाद कहा आशीत, पुरुशाद हा कहा आशीत, पुरुशाद हा, मानाव भक्षी कौन था, मानाव को खाने वाला कौन था, पुरुशाद हा, तो जो घटोत कच था, वो था, कुल की रक्षा करना कौन चाहता है तो ब्राम्भणी कुल की रक्षा करना चाहती है जेष्ठ पुत्र जो है वो पिता के समान होता है ये किस ने कहा था तो ये तीसरे नमबर के पुत्र ने कहा था इतिति ये वाली पुत्र ने अगले एक पद मुत्तर देना है मतलब किसके द्वारा पकड़ लिया गया था तो जो ब्राम्हन परिवार है वो घटोत कच के द्वारा पकड़ लिया गया था शुता पेक्षी कहा आशीत शुता पेक्षी कहा आशीत पुत्र की अपेक्षा करने वाला कौन था तो शुता पेक्षी ब्रध्धा आशी तो जो ब्रध्ध था ना ब्राम्हन वो अपेक्षा करने वाला था ब्रध्ध ब्राम्हन ठीक है ब्रध्ध ब्राम्हन जो था वो शुता पेक्षी था अगला पित्रडाम शुशम प्रिया कहास्ती माता पता के लिए बहुत ज़्यादा प्रिये कौन होता है जेश्ठा जेश्ठ पुत्र सबसे ज़्यादा प्रिये होता है अगला घटोत कचा कती पुत्रान विसर जईतुम कथे अती घटोत कच जो है कितने पुत्रों को छोड़ने के लिए कहता है विसर जईत करने के लिए कहता है तो वो किवल एक पुत्र को छोड़ने के लिए कहता है एक पुत्र के लिए बोलता है गटोतकच अंते किम कत्यती गटोतकच जो है वो लाष्ट में क्या कहके जाता है जो पन्ने अंतिम पंक्ती पढ़ी थी वही कर लिखना है याँ पर गटोतकच अंते कत्यती अहो स्वजन वात्शल्यम धन्य है अपने परिवार जनों का वात्शल्यन का क waar और करम साह यहाँपर बढ़े प्ष्णों के उत्तर हैं भू लिखना है कि ब्राम्भणी वृ और थे ब्रधेती है यह लिखना है कम्प्लीट कूरा रुथे ब्राम्म कंब दूसरा पुत्र था वह अपने भाई के लिए क्लिए कैंता वो श्लोक है जो बो लिखना है और तृतिय पुत्त्रह श्वा ब्रहातारव ब्रहातारव किम कथियाशी चौथा वाला इसलोक लिखना है अग्ला वाला इसलोक बो लिखना है यापर अब देखें रिक्तिस्थानों की पूर्थी करनी है क्रमसह पती मात्र धर्मणी नाम पती मात्र धर्मणी नाम किम यह बताना है आपको तो पती ब्रतेती यह अपने पढ़ा था पूरा सेंटेंस जेश्ठाह कुले लोके जेश्ठाह कुले लोके किम तो यहाँ पर आपको खाली स्थान में बताना है क्या आएगा जेश्ठाह कुले लोके शुरेश्ठाह यह आएगा दूसरे नमबर पर तीसरे नमबर पर क्या आएगा करतकर्त्यम सरीरम में परिडाम से करत किरते होता है सरीर अगला जेश्टो भराता जेश्टो भराता किम तो पित्री समम था तो यहां चौथा आजाएगा अब पांचवा क्या है लास्ट जो की बचा हुआ है एक तो यही आजाएगा बलाबलम पर ग्याए पुत्रमेकम बिसर जयत यह वाला जाएगा यहां पर सही जोडियां मिलाना है यथा योग्यम योजयत देखते हैं पहला द्वज शुरेष्ठ का क्या आएगा इनमें से एक बताना है द्वज शुरेष्ठ जो है प्रात्ना आएगा पित्रीशम आएगा घटोत का चायेगा य यह बताना है तो पुरुशादा घटोत का चाह आएगा यहां पर पुरुशादा निर्वेद प्रत्यर्थनी निर्वेद प्रत्यर्थनी क्या आएगा यहां पर यह बताना है को गानंबर का क्या होगा तो प्रात्ना जर्जर हकिम जर्जर सरीर होता है जेश्ठ पित्रीश महापता के शमान होते हैं यहाँ पर सही गलत के चिन लगाना है घटोत कचह जनन्याह आज्यपतह घटोत कचह जनन्याह आज्यपतह बिलकुल सही है माता की आज्या का पालन कर रहा था घटोत कच और यह कुछ आप लोगों को भी लगाना है आगे ब्राम्हनी, पती मात धर्मनी आसीत, हाँ बिलकुँ सही है, पती मात धर्मनी आसीत आम हो जाएगा, अब ये शार्य आप लोग लगा किया न, यहाँ पर मूल शब्द दिया हुआ है, और बिभक्ती बचन लग करना है, तो कुछ आपको करना है, कुछ मैं बता देता यहाँ सरीरेण का लिखा हुआ है, शरीर मूल सब्द है, तर्तिया बिभक्ती का एक बचन है, गुरु नाम, गुरु नाम सब्द का आपको बताना है, गुरु नाम जो है, गुरु नाम में सस्थी बिभक्ती है, तो गुरु शब्द है, सस्थी बिभक्ती है, सस्थी बिभ प्तनिय शब्द में पतनि शब्द है र्भश्टी काएंक बचन है लास्थ पित्री राम के सश्थी घराम और सी होता है न हड़ी नाम टो बहुर पाझन होगा यहांपर और अब देखे करम सहा नेमने लखेत क्रिया पदानाम धात लखार रम प्रूश बचन रहां हैं तो या श्यामी या सिंधिको होगा या तफोलश्य appropriate लट लकार होगा पुरुष कौन सा है अत्तम पुरुष यहाँ पर बचन मुझशी में लट लकार है लट है इसमें और होश्यामी में लट लका रहा है लट और गमिश्यामी में भी लट है और यहां के वब लट है यहां लट लका रहा है यहां भी लट है अब मुंच धातु होगी यहां पर हरी धातु होगी यहां गम धातु होगी यहां इक्ष धातु होगी इक्ष पुरुष बचन क्या रहेंगे मुंच का ज तमप्रोष और लेक्छामी बिए ये उत्तंप्रोष इस प्रकार सब में एक बचन is अधातु अधाटू ह이신 इसके लावा यहां पर धातू और प्रत्या लगके वनेगा दथ ऌत्वा और प्लस तवाप्रत्या की तवाप्रत्य सब्सक्राइद पूड़ो रहेगी इसमें और तुम्तिया रहेगा कृणी ओंपत्य होने पड़ो करतम आने तब्याब में क्या होगा क्या हो गांज पूर्ण नी और तव्यत तव्यत पृतिय रहेगा इसमें प्रτι ग्राही है, सब्द जिसमें प्रती है, ग्रह धातु है और लिया प्रत्या रहेगा लिया प्रत्या अगारा मौना ह hopefully मौना HaAB करके जेष्ठ पुत्रह क्या हो जाएगा बताना है आपको जेष्ठ पुत्रह कौन सा समास होगा तत्प्रोष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् रक्षणम क्या होगा प्राणा नाम रक्षणम प्राणा नाम रक्षणम प्राणा रक्षणम सश्थी तत्पुरस होगा यहां पर सश्थी तत्पुरस रहेगा योगता बस्तार करना है आपको योगता बस्तार में देखें क्या क्या लिखा हुआ है संसकत भरषयाम रूपकार नाम दश्वेदा नाम भबन्ति रूपक कितने वेद होते हैं दश्वेद होते हैं श्लोक है है इसका समदकर ढ़ला है अ जो इसे लोक है 03 large okay याद नहीं मज़े थोड़ा सा भूल गया हूं लाश्ट में और जो इस लोग है ना ये साहित्य दरपणा नाम के गरंथ का है जो मैं बोल रहा हूं तो ये जो दस प्रकार के भेद हैं ये रूपक के भेद हैं नाटक पकरण भाड तो ये कहलाते क्या हैं आप लोगों पहली गारें के नाम सुने होंगे तो ये एक प्रकार के काब ये रचना ये फर गद ये रचना अपन कुछ भी कह दें उनके भेद हैं जैसे एक नाटक है तो नाटक लिखा जाएगा नाटक कैसे लिखा जाएगा तो अपन कहते हैं कि पाठ होता है जैसे अध्याय होता है इस प् इनमें किनकन का वर्णन होता है जैसे भाण है तो भाण में किसका वर्णन होता है जिसमें धूर्त चरत वाला नायक होता है इस परकार से डिम माईंदर जाल संगरामा इस परकार से मतलब इंदर जालादी का वर्णन होता है तो इस परकार के अंग हैं ये सारे के सारे इस परक नाट्यांस का सामुहिक अभिनाय करना है जो यह अपने देखा है नाटक यह छुटा सा इसका अभिनाय करके आपको बताना है चला है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक की लिए नमस्कार्ण